Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे how does the Municipal Corporation get its money. Municipal Corporation को पैसा कहां से आता है? सवाल आपके मन में आया होगा कि Municipal Corporation को पैसे की जरूरत क्या है, ठीक है? Why does a Municipal Corporation need money? Question is that. देखिए, Municipal Corporation क्योंकि बहुत सारे काम करता है। पिछले वीडियो तक मैंने आपको एक कहानी, एक इंसाइट दिया है कि जब हम Urban Administration की बात करते हैं कि शहरों में किस तरह से प्रशासन चलेगा, कैसे चीजें होंगी, तो वहां पे Municipal Corporation एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Municipal Corporation में कौन है? तो एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ है उनका, जिसमें कमिश्नर हेड होते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं तो Municipal Corporation की फंक्शनिंग में कहीं ना कहीं जो वार्ड काउंसिलर्स रहते हैं, जो इलेक्टेड लीडर्स रहते हैं, वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब ये सभी लोग क्या करते हैं, Municipal Corporation को चलाएंगे, लेकिन अपने जेब से पैसा थोड़ी ना निकाल के देंगे ये, उल्टा ये तो सैलरी लेंगे Municipal Corporation से। तो यहां पे Municipal Corporation के पास पैसा आना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर Municipal Corporation के पास पैसा नहीं आएगा तो वो कैसे अपने काम कर पाएगा? काम मतलब क्या, देखिए तो Municipal Corporation provide basic services. And what are these basic services? क्या बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड करता है Municipal Corporation? तो Municipal Corporation जो है तो बेसिक सर्विसेज में जैसे आप अगर देखेंगे यहाँ पे तो गार्बेज कलेक्शन एक बहुत बेसिक सर्विस हो गई। क्यों? क्योंकि हमने अभी पिछले वीडियो में देखा, अगर आप कचरा साफ नहीं करोगे, कचरा नहीं उठाओगे तो क्या होगा, चारों तरफ कचरा ही कचरा होगा, बदबू, बीमारी, बहुत सारी चीजें रहेगी। तो ये बेसिक सर्विसेज का पार्ट हो गया, जैसे क्या कचरा उठाना, clean water, drinking water facility available करवाना। तो आपने देखा होगा जहां पे पानी नहीं पहुंच पाता तो म्युनिसिपल टैंकर्स जाते हैं, ट्रैक्टर होता है, टैंकर होता है, ठीक है, उसमें पानी फिर दिया जाता है। साफ सफाई करवाना, जैसे सीवेज वगैरह साफ करवाना, ये सब कुछ। सिटी ब्यूटिफिकेशन का काम भी होता है, आप देखोगे पार्क है, गार्डनिंग हो रही है, ये सारी चीजें हो रही है, तो इसमें भी तो पैसा लगेगा ना। अब इसमें भी जब पैसा लगेगा, सैनिटेशन फैसिलिटीज वगैरह सारा सब कुछ अगर Municipal Corporation मेंटेन कर रहा है, ये सारी चीजें जैसे Municipal Corporation मेंटेन कर रहा है, इसमें पैसा लगना तय है। जैसे यहाँ पे क्या है, ये नगर निगम इंदौर, ठीक है, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश कंट्री का सबसे ज्यादा क्लीनेस्ट सिटी के अवार्ड मिले हैं इंदौर को बहुत बार। तो ये जो काम हो रहा है तो ये काम के लिए पैसा लगता है। आ गया समझ में? वही चीज मैंने बताई है कि Municipal Corporation provide basic services. सवाल ये है तो providing and running so many services requires a lot of money. अब जब ये सब काम करना है तो पैसा लगेगा। And Municipal Corporation collects fund in different ways. क्यों? क्योंकि ये अगर फैसिलिटीज प्रोवाइड करना है तो Municipal Corporation को अलग-अलग तरह से क्या करना होगा, फंड्स को कलेक्ट करना होगा, फंड्स को कलेक्ट करना होगा इन डिफरेंट वेज, ताकि क्या हो, ताकि सारी चीजें मैनेज की जा सके। तो फंड कैसे कलेक्ट करता है? तो एक जो पहला और इंपॉर्टेंट चीज है जिसके through Municipal Corporation fund collect करता है वो होता है टैक्स, ठीक है। टैक्स क्या होता है? तो टैक्स क्या है? Tax is a sum of money that people pay to the government for the services government provides.
गवर्नमेंट क्या सर्विस प्रोवाइड कर रही है आपको? पानी प्रोवाइड कर रही है, सेफ ड्रिंकिंग वाटर दे रही है। तो उसके बदले में गवर्नमेंट आपसे क्या लेगी? पैसा लेगी, ठीक है, यूजर चार्जेस लेगी टैक्स के रूप में। अब ऐसा नहीं कि आपसे एक करोड़ रुपए मांग लेगी गवर्नमेंट, ठीक है, मिनिमम चार्ज जो भी रहेगा तो मिनिमम चार्ज में आप आ, कुछ सौ रुपए, ठीक है, कुछ पांच सौ रुपए, इस तरह से क्या टैक्स लगाने वाली आपके ऊपर गवर्नमेंट वाटर टैक्स लगाएगी, ठीक है। तो गवर्नमेंट को वहां से पैसा कलेक्ट होगा और गवर्नमेंट उस पैसे को क्या करेगी, फिर आपको फैसिलिटीज प्रोवाइड करने में यूज करेगी। फिर अगली चीज क्या है, गवर्नमेंट को और भी जगह से पैसा मिल जाता है, जैसे स्टेट गवर्नमेंट पैसा दे देती है। म्युनिसिपल गवर्नमेंट कहाँ है, सिटी में है, वो तो हम Urban Administration पढ़ रहे हैं, तो स्टेट गवर्नमेंट पैसा देती है, सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा देती है, ताकि क्या हो, चीजों को चलाया जा सके, बेसिक फैसिलिटीज जो है, बेसिक सर्विसेज जो हैं, उन्हें लोगों तक पहुंचाया जा सके, ठीक है। तो अब गवर्नमेंट और भी तरह तरह के टैक्स लगाती है, जैसे प्रॉपर्टी टैक्स लगाती है। प्रॉपर्टी टैक्स क्या होता है कि हर इंसान की प्रॉपर्टी होती है, हर इंसान की प्रॉपर्टी मतलब उसका घर होता है, उसकी दुकान होती है, उसकी लैंड होती है। अब ये सारी जो प्रॉपर्टी होती है तो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगाती है। प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगा के क्या करती है गवर्नमेंट, जो पैसा मिलेगा उस पैसे को फिर यूज करती है अर्बन एरियाज के डेवलपमेंट में। जो फैसिलिटीज की हमने बात करी थी अभी, ये सारी फैसिलिटीज, तो इस तरह की फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड करती है, ठीक है, टैक्स लगा के। तो tax on water and other services, water and other services जैसे सैनिटेशन वगैरह जो है उनके ऊपर भी टैक्स लगाती है गवर्नमेंट, तो पैसे का एक सोर्स हो गया। Taxes on education and other amenities, तो एजुकेशन में कैसे, तो आप देखोगे क्या है कि गवर्नमेंट, मान लो गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह है तो वहां पे भी क्या लगता है, गवर्नमेंट एक यूजर चार्ज लेती है, वो तो अलग चीज है, लेकिन उसके अलावा क्या है कि आप मान लो किसी प्रकार का कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट शहर में चला रहे हैं तो आपके ऊपर टैक्स जो लगता है प्रॉपर्टी टैक्स में आ जाता है, तरह तरह के टैक्स, तो गवर्नमेंट ऐसे टैक्स लगाती है। अब एक और चीज बताऊं इंटरेस्टिंग में, गवर्नमेंट इंटरटेनमेंट टैक्स के फॉर्म में आपसे पैसा वसूलती है। इंटरटेनमेंट टैक्स कैसे लगता है पता है? आप जब थिएटर में जाएंगे ना तो देखना आपके टिकट पे इंटरटेनमेंट टैक्स रहेगा, तो वो गवर्नमेंट को मिल जाता है। फिर फिर गवर्नमेंट क्या है, एडवर्टाइजमेंट के भी टैक्स ले लेती है। आपने देखा होगा कि म्युनिसिपल गवर्नमेंट क्या करती है, बड़े बड़े होर्डिंग लगवाते हैं, बड़े बड़े, आप देखोगे तो स्ट्रीट स्ट्रीट्स पे क्या है, रोड्स पे, रोड साइड पे आपको एक बड़ा सा होर्डिंग लगा हुआ दिखेगा जिसपे क्या है, जिसपे किसी भी प्रोडक्ट का, मान लो विराट कोहली का एडवर्टाइजमेंट हो रहा है प्यूमा का, ठीक है, मतलब प्यूमा का एडवर्टाइजमेंट विराट कोहली कर रहे हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि गवर्नमेंट वो सारे टैक्सेस भी कलेक्ट करती है। ये तरह तरह के जो टैक्स है ना, इन टैक्स की मदद से गवर्नमेंट क्या करती है, इन टैक्स की मदद से गवर्नमेंट फंड इकट्ठा करती है, उस फंड से फिर गवर्नमेंट शहर को चलाती है, देश को चलाती है, ठीक है। मतलब देश के अंदर शहर है, जब सारे शहर चलेंगे, जब सारे शहर डेवलप होंगे तो देश अपने आप डेवलप हो जाएगा। आगे ना समझ में? तो how does the municipal corporation get its money, तो here are the ways through which municipal corporation get its money, get the fund to operate successfully in the cities. Clear है?
कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, चीजें समझ में आना चाहिए। देखो बच्चों, आज से आप पढ़ते जाओगे, छोटी क्लास से अभी सिक्स्थ में आप अभी से समझते जाओगे तो आपकी फाउंडेशन क्या है, एकदम ठोस मजबूत बनेगी। और उस फाउंडेशन के ऊपर फिर आपको 10 मंजिल बनाना है, 20 मंजिल बनाना है आपको, ठीक है, गगनचुंबी इमारत बनाना है, सब बना सकते हो, लेकिन आपको बेसिक्स पता होना चाहिए। तो ये चीजें ध्यान में रखना है और इनको फिर अब क्या करना है कि आप आपकी डेली लाइफ में रिलेट करते चलना। क्लियर? अब देखो क्या है, while rich people account for the property tax, a much wider population pays more general taxes. Rich people account for the property tax. अब रिच पीपल के पास ही प्रॉपर्टी होगी, चार चार आठ आठ दस दस घर हैं जिनके पास में, तो उनके ऊपर प्रॉपर्टी टैक्स लगता है। तो गवर्नमेंट को रिच पीपल से क्या मिल जाता है, पैसा एक्सट्रैक्ट करने का मौका मिल जाता है, मतलब टैक्स लगा देती है। फिर क्या है, taxes, a much wider population pays more general taxes. और पॉपुलेशन का एक सिक-, एक हिस्सा जो होता है वो जनरल टैक्स पे करता है। जनरल टैक्स मतलब क्या है, जनरल टैक्स में जैसे आप देखते हो ये वाटर टैक्स वगैरह हो गए, जो यूजर चार्जेस होते हैं, ठीक है, आप किसी चीज को यूज कर रहे हो तो ट्रांसपोर्टेशन, तो वो सारी फैसिलिटीज गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। मैंने आपको बहुत ही ल्यूसिड, बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में समझा दिया है। I hope चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. और एक और इंपॉर्टेंट चीज लास्ट में क्या कि magnet brains पे जैसे आप class 6 में पढ़ रहे हैं अभी, seventh eighth nine tenth eleven twelfth पूरी पढ़ाई निश्चिंत होकर कर सकते हो, ठीक है। क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ बहुत इजीली इसी तरह से वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप घर बैठे आराम से देख सकते हो, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी magnet brains के बारे में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.